बच्चों लेकर के आए हैं आपके लिए एनडीए फिजिक्स के लिए स्ट्रैटेजी कि किस तरीके से आपने एनडीए के अंदर भाई फिजिक्स के पेपर को पूरा फोड़ के रख देना है। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपको ना आता हो। देखिए लगभग देखा गया है कि पास्ट पेपर में 25 क्वेश्चन, कभी-कभी 27 क्वेश्चन भी, कभी-कभी 22 क्वेश्चन भी, है ना, कई सालों में अलग-अलग देखा गया है, लेकिन ओवरऑल यही रहता है कि मतलब 22, 23, 25 या थोड़ा सा ज्यादा 27, इसके बीच में ही क्वेश्चन देखे गए हैं फिजिक्स के। हर क्वेश्चन आप जानती है 4 नंबर का है, तो 100 नंबरों के आसपास की फिजिक्स आती है। 100 से थोड़ा कम और 100 से थोड़ा ज्यादा भी हो जाता है, वो आप प्लस माइनस उस हिसाब से कर सकते हो, ठीक है ना। खैर फिजिक्स में अच्छा स्कोर करने के लिए भैया सबसे पहले दो बातें आपको ध्यान रखनी है। बात नंबर वन, बात नंबर वन यह है कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए। देखिए न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करने को मैं ज्यादा नहीं कहता, क्योंकि न्यूमेरिकल बहुत ईजी आते हैं और इतनी मैथमेटिक्स आप लोग पढ़ लेते हो कि उसको प्रैक्टिस करने में, उसको करने में, उसको सॉल्व करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन हाँ, फिजिक्स के पेपर की खास बात पता क्या है कि यहां पर जो कॉन्सेप्ट आते हैं ना वो बड़े वाइड आते हैं, बहुत ही वाइड वैरायटी के कॉन्सेप्ट होते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आते हैं। तो जब बहुत सारे कॉन्सेप्ट आएंगे तो उसके लिए आपको यह जरूरी है कि आप ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन को, ज्यादा से ज्यादा नॉलेज को अपने अंदर रिटेन करके रखें। NDA physics is all about retention of knowledge. जितना ज्यादा आप रिटेन करके यानी बचा के रखेंगे दिमाग के अंदर, उतना ही बढ़िया रहेगा आपका फिजिक्स का पेपर। यही सच्चाई है फिजिक्स के पेपर की, ठीक है। तो मैं आपके जो पीछे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, कुछ यूनिट्स के साथ मैं लेकर के आया हूं, जिन पर अगर आप ज्यादा ध्यान दोगे, बाकी चैप्टरों पर ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यहीं से मैक्सिमम पेपर बनता है। यानी 25 क्वेश्चन अगर आ रहे हैं मान लेते हैं हम, ठीक है, तो 21 या 20 क्वेश्चन जो है वो यहीं से बन के आते हैं, ठीक है ना। बाकी 3-4 क्वेश्चन यहां वहां से हो सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है, 90% क्वेश्चन जो है वो इन्हीं टॉपिक्स में से बनते हैं। क्या क्या टॉपिक्स हैं? सबसे पहली यूनिट हम लोग पढ़ते हैं मैकेनिक्स, है ना। तो मैकेनिक्स तो वैसे बहुत बड़ी यूनिट है, लेकिन इसके अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, आपको मोशन पढ़ना सिंपल, नाइन्थ क्लास वाला, है ना, बिल्कुल बेसिक मोशन, इलेवेंथ वाला मोशन नहीं पढ़ना आपने। कहीं आप एसेंथ की क्वेश्चन को रटने बैठ जाओ, एसेंथ की क्वेश्चन सोचो हमको यहां पर लगानी पड़ेगी, नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत सिंपल आते हैं, फ्री फॉल के क्वेश्चन आते हैं, चीजें उछालना, चीजें गिराना, इस तरह की चीजें आती हैं, ठीक है। तो नाइन्थ लेवल की मोशन वन डी वाला, ठीक है ना, वही पढ़ना है आपने, ठीक है। इसके बाद Newton's laws of motion, Newton's laws of motion में भैया जितनी भी थ्योरी है, थ्योरी पर भी क्वेश्चन बनते हैं, उनका खासा ध्यान रखना है, ठीक है। और मैं एंड में एक बात और भी बताऊंगा आपको, है ना, अभी साइड में लिख लेता हूं फिर भूल जाऊंगा नहीं तो, ठीक है ना। ये इन पर बहुत क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो एक बार सब कुछ पढ़ने के बाद ना जितनी भी क्वांटिटीज है ना उनकी यूनिट्स पर जरूर ध्यान दे देना। एंड में, एंड में, सबसे एंड में बात करेंगे इस बारे में, ठीक है, लिख लिया मैंने वहां। हाँ, तो न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, इसमें थ्योरेटिकल पार्ट ज्यादा, न्यूमेरिकल पार्ट कम आता है, तो इतनी चिंता वाली बात है नहीं। थ्योरी थ्योरी सारी पढ़ सकते हो आप कि मोमेंटम क्या होता है, इंपल्स क्या होता है, चेंज मोमेंटम क्या होता है, है ना, ठीक है। फोर्सेस के लॉज क्या क्या थे जो न्यूटन ने दिए थे, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या चीज है, इस तरीके थ्योरी ज्यादा और न्यूमेरिकल पर थोड़ा कम जोर देना। न्यूमेरिकल यहां से मोशन से पूछा जा सकता है इजीली। वर्क पावर एनर्जी में यूनिट्स के ऊपर क्वेश्चन ज्यादातर देखे गए हैं, ठीक है, पास्ट ईयर पेपर के अंदर। तो एक बार अगर आप पीवाईक्यू लगाएंगे आपको दिख जाएगा वर्क पावर एनर्जी पर कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं, इजी क्वेश्चन आए हुए हैं।
इसमें एनर्जी के ऊपर, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यानी energy can neither be created nor be destroyed, पढ़ाऊंगा नहीं, सिर्फ बता रहा हूं, <laughs> ठीक है। अच्छा, इसके अलावा पावर पर, पावर की यूनिट के साथ बड़ी छेड़छाड़ होती है। कमर्शियल यूनिट के ऊपर क्वेश्चन देखा गया है, हर बार लगभग देखा गया कमर्शियल यूनिट के ऊपर क्वेश्चन, ठीक है ना। तो इसलिए आपको इस मैकेनिक्स पोर्शन का काफी ध्यान रखना है। यहां से कम से कम आठ क्वेश्चन बन सकते हैं आराम से। इतना वास्ट ये आ, काफी सारी इंफॉर्मेशन कैरी करने वाला बड़ा ही वास्ट टॉपिक है, बड़ा ही वास्ट यूनिट है मैकेनिक्स। आठ क्वेश्चन यहां से आराम से बन सकते हैं। ग्रेविटेशन एक अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट यूनिट है, लेकिन ये बहुत ईजी भी है। इसमें बहुत सारे वाइड कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन हाँ कॉन्सेप्ट्स तो हैं और वो कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से पकड़ना पड़ता है। यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है इसके अंदर, फ्री फ्री फॉल भी इसी के अंदर भी कहीं ना कहीं फॉल करता है। इसके अलावा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ये भी इसके अंदर फॉल करता है, उसकी वेरिएंस, उसकी वेरिएशन भी आपको पढ़नी है ग्रेविटेशन के अंदर, ठीक है ना। इसके अलावा केपलर के लॉज का खास ध्यान रखना, क्वेश्चन पास में पूछा गया है, ठीक है। तो ये सब जो बातें मैं मुंह से बोल रहा हूं वो सब लिख नहीं रहा हूं, लेकिन आप उसको नोट कर लेना जो जो बातें मैं बोल रहा हूं, ठीक है ना। इसके अलावा एस्केप वेलोसिटी के ऊपर क्वेश्चन ज्यादातर पूछे गए हैं, यही है ग्रेविटेशन के अंदर, तो इसको पढ़ के जाना भाई, छोड़ना नहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अंदर करंट इलेक्ट्रिसिटी काफी इंपॉर्टेंट है, मैग्नेटिक इफेक्ट थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन इंपॉर्टेंट तो है। मैग्नेटिक इफेक्ट थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट तो है। इसमें से भी कम से कम दो या तीन क्वेश्चन बनते हैं, करंट इलेक्ट्रिसिटी में से भी दो या तीन क्वेश्चन बनते हैं। अब मैग्नेटिक इफेक्ट्स का सीन पता है क्या है? मैग्नेटिक इफेक्ट्स में कम से कम तीन या चार चैप्टर आते हैं। एक आता है मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, एक आता है अर्थ मैग्नेटिज्म, फिर एक आता है मैग्नेटिक मटेरियल्स, फिर एक आता है ईएमआई, फिर एक आता है एसी। ये सबको मिला करके मैग्नेटिक इफेक्ट बोल दिया गया मैंने, ठीक है ना। यूनिट का नाम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। हाँ, लेकिन एक बात बता दूं, दोनों की वेटेज लगभग बराबर है। करंट इलेक्ट्रिसिटी में से भी दो तीन क्वेश्चन पक्का बनते हैं, मैग्नेटिक इफेक्ट्स में, में से भी दो तीन क्वेश्चन पक्का बनते हैं, लेकिन यहां पर ना वाइड है, तो अगर समय बचे तो मैग्नेटिक इफेक्ट्स के ऊपर ध्यान देना, ठीक है। अगर समय ना हो, बिल्कुल भी समय ना हो, एंड के मोमेंट में अगर ये आप तक वीडियो पहुंच रही है तो भाई करंट इलेक्ट्रिसिटी तो पक्का करके जाना ही है, ठीक है ना। करंट इलेक्ट्रिसिटी डेफिनेटली करके जाना है आपको। यहां से तीन क्वेश्चन मिनिमम बनते दिखेंगे आपको, ठीक है ना। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और चार्ज से शुरू करना, चार्ज, उसके बाद करंट, फिर वोल्टेज, फिर ओम्स लॉ, फिर उसके बाद रेजिस्टेंस, फिर रेजिस्टेंस की डिपेंडेंस, फिर ओम रेजिस्टेंस की जो फॉर्मूला आता है वो, ठीक है ना, उसकी वेरिएशन, लेंथ बढ़ा देंगे, एरिया घटा देंगे तो क्या होगा, ठीक है ना, वो सब बातें। फिर टेम्परेचर पर डिपेंडेंस कैसी है वो वाली बातें। उसके बाद सीरीज पैरेलल, सीरीज पैरेलल के बाद हीटिंग इफेक्ट और उसके बाद पावर, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक पावर तक आपको पूरा करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ना, टेंथ क्लास वाले लेवल का ही, ट्वेल्थ लेवल का खास नहीं आता यहाँ पर, ठीक है ना। उसके बाद ऑप्टिक्स पर आते हैं। अब ऑप्टिक्स में से भाई आठ या नौ क्वेश्चन देखे गए हैं बनते हुए, है ना। पिछली बार थोड़े से कम थे, पिछली बार पांच, चार पांच क्वेश्चन ही थे, लेकिन वैसे देखा गया कि कभी कभी तेरह क्वेश्चन भी <laughs> ऑप्टिक्स में से बन जाते हैं, है ना। तो आठ क्वेश्चनों से लेकर के तेरह क्वेश्चनों के बीच की रेंज रहती है लगभग ऑप्टिक्स की।
ठीक है भाई। तो काफी मोटा यूनिट है, काफी भारी भरकम यूनिट है, आप इसको छोड़ ही नहीं सकते, किसी कीमत पर नहीं छोड़ सकते। ऑप्टिक्स को नहीं छोड़ना है, ठीक है ना। ऑप्टिक्स तो आपने डेफिनेटली करके जाना, स्टार मार्क कर रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट तो भाई यही है ऑप्टिक्स ही, ठीक है। खासा करके जाना है इसको, इसमें कोई टॉपिक मत छोड़ना, और इतने मुश्किल टॉपिक भी नहीं है, आसान टॉपिक है, ठीक है। और न्यूमेरिकल करके जाने हैं इसके, हो सकता है न्यूमेरिकल पूछ ले, रिफ्लेक्शन का न्यूमेरिकल, रिफ्रैक्शन का सिंपल जो lens formula, mirror formula, magnification, ये वाले फॉर्मूले आपको करके जाने हैं इसके, सिंपल फॉर्मूले करके जाने हैं, ठीक है। इसके अलावा फिर मिसलेनियस कॉन्सेप्ट में क्या क्या है, तो मिसलेनियस कॉन्सेप्ट में भैया human eye and the colourful world वाला चैप्टर जो था ना, जिसमें क्या क्या था, dispersion of light, atmospheric refraction, scattering of light, ठीक है ना, टिंडाल इफेक्ट, अच्छा, और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन टीआईआर, ठीक है ना, अपरेंट डेप्थ वाले जो थोड़ा बहुत ट्वेल्थ का भी चलता है यहाँ पर, दोनों चीजें कंबाइन करके वो सारे छोटे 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 जो कॉन्सेप्ट हैं वो आपको पढ़ने हैं, न्यूमेरिकली नहीं पकड़ने। लेकिन न्यूमेरिकल मत करने के प्रिज्म के न्यूमेरिकल निकाल के बैठ जाओ बारहवीं क्लास के, हमको बहुत ज्यादा फिजिक्स आती है, उतनी बहुत ज्यादा फिजिक्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है ना। टॉपिक्स आपको पता होने चाहिए ट्वेल्थ वाले क्या हैं, लेकिन न्यूमेरिकल वाली प्रैक्टिस जो है वो आपने रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन के लेंसेज और मिरर वाली ही करनी है, ठीक है जी, जो कि आपको करवाई गई है शौर्य बैच के अंदर। अगर आप शौर्य बैच के स्टूडेंट रहे हो तो, अगर आप शक्ति के हो तो शक्ति के अंदर ऑब्वियसली हमने यूट्यूब के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स अपलोड कर रखे हैं, चाहे तो आप देख सकते हैं उस सीरीज को। और वैसे भी सीरीज लगातार चलती ही रहती है, शक्ति फिर Shakti 2.0 फिर Shakti 3.0, ये तो आगे भी कारवां चलता ही रहेगा इस तरीके से। तो होपफुली आपका ये एनडीए का एग्जाम बहुत ही बढ़िया जाएगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही होगी, ठीक है ना। बस एक बात का ध्यान रखना कि पिछले बार, पिछली बार इस यूनिट्स डायमेंशंस के टॉपिक में से 3 क्वेश्चन बने थे, तो इसको इतने हल्के में मत लेना, ये काफी इंपॉर्टेंट है यूनिट्स। और हर साल एनडीए कहीं खेलता है तो यूनिट्स में जरूर खेलता है, ये बच्चे मेरे जानते हैं और ये बात वो बच्चे कमेंट में भी लिखेंगे कि सर जी आप हमेशा ही बोलते हो, और ये होता भी है। जब भी हम पेपर का डिस्कशन करते हैं ना तो कमेंट के अंदर ही चल रहा होता है कि सर ने कहा था यूनिट्स का खेलेगा और यूनिट्स खेलता ही खेलता है डेफिनेटली, ठीक है। तो यूनिट्स का आपने खास ध्यान रखना है, एसआई यूनिट कौन सी है, सीजीएस यूनिट कौन सी है, एमकेएस यूनिट कौन सी है, तो प्लीज सबको अलग-अलग क्लासीफाई करके देखिएगा। डायमेंशन फॉर्मूला भी पूछा जाता है, ऐसा नहीं कि डायमेंशन नहीं है, यूनिट्स का मतलब डायमेंशन भी है, लेकिन इसके अलावा मेजरमेंट नहीं पूछता कि आप सोचो कि वर्नियर कैलिपर पूछ रहा हो, है ना, या फिर वो स्क्रू गेज पूछ रहा हो, वो सब चीजें नापाई वाली चीजें नहीं करता ये, ठीक है। लेकिन यूनिट्स और डायमेंशन चीजों की पूछ लेता है, उनके साथ हेर फेर कर लेता है, यहां वहां घुमा देता है उनको पकड़ के, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं ज्यादा समय ना लेते हुए, क्योंकि आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये सब भी जानना है, इसीलिए मैं रखता हूं अपनी ही इस वाणी को अभी विराम। आप सभी को ऑल द वेरी बेस्ट अपने एनडीए एग्जाम के लिए। मिलेंगे हम लोग कभी और किसी और मोड़ पर, तब तक के लिए take care, tata, bye bye, जय हिंद।
तो जय हिंद बच्चों, मैं सागर बड़जात्या एक उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं कि आपकी एनडीए की अपकमिंग एग्जाम की तैयारी जोरों शोरों से चल रही होगी, है ना।
बेटा इसमें मैं ऐसा करता हूं, थोड़ा सा आपको एक हेल्प कर देता हूं, एक मदद कर देता हूं। इन व्हाट रिगार्ड्स कि एक आपको कंपैक्ट बता देता हूं कि यार what should be your strategy to cover maximum topics in chemistry, ताकि आप एनडीए का जब पेपर देखें तो केमिस्ट्री के हूबहू क्वेश्चंस आपको मिल पा रहे हो जो आपने प्रिपेयर किए हैं। सबसे पहली बात, अगर आप शौर्यंस हैं या Shakti 3.0 या 2.0 वाले स्टूडेंट्स हैं तो उन लेक्चर्स को, नोट्स को बहुत अच्छे से देख लो, पढ़ लो, समझ लो, क्योंकि उससे बाहर शायद ही कोई क्वेश्चन बनेगा। डीपीपीज अच्छे से सॉल्व कर लो। नेक्स्ट बात आती है, नहीं सर हमने तो ये बैच में नहीं पढ़ा, अब क्या करें? तो कोई बात नहीं, if you are not the part of defence Wallah और पीडब्ल्यू, तो आप लोगों के लिए भी एक स्ट्रेटेजी है, और बाकी जो फॉलो कर रहे हैं शुरू से वो लोग भी इस चीज को देखें, समझें। करना क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो बच्चे को लगता है कि यार एंड मोमेंट पे हमको पता चल जाए, या अगर हमको पहले से पता होते तो इनमें मैं ज्यादा एम्फेसाइज कर लेता, इन पे थोड़ी ज्यादा मेहनत कर लेता तो मार्क्स थोड़े आज कुछ ज्यादा होते। Atomic structure, periodic table, chemical bonding, ये कंसेप्चुअल टॉपिक्स होते हैं, ये कंसेप्चुअल हैं, इनको ध्यान से पढ़ लो, समझ लो। इलेवन ट्वेल्थ का टच इसमें ज्यादा रहता है और इसमें जो भी क्वेश्चन आएगा कंसेप्चुअली आएगा, ठीक है। इन तीनों को मिलाकर दो या एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पक्का आना ही वाला है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ज्यादा एनडीए एम्फेसाइज नहीं करता है, एक आध बार आईयूपीएसी पूछी गई थी, और पिछले साल की अगर मैं बात करूं 2022 एनडीए एग्जाम की, तो आइसोमेरिज्म पे एक बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था, बिल्कुल बेसिक, आपको सब चीजें कवर नहीं करनी है कि आइसोमेरिज्म आप स्टीरियो आइसोमेरिज्म पढ़ रहे हो या टफ लेवल के जेई नीट के क्वेश्चंस कर रहे हो, नहीं, stick to basics, basic basic आना चाहिए, बस खत्म। तीसरा है एलिमेंट्री केमिस्ट्री या जनरल केमिस्ट्री की नॉलेज होनी चाहिए, जैसे उसमें एसिड बेस सॉल्ट्स पर क्वेश्चन आ सकता है, फिजिकल केमिकल चेंज क्या है, रिडॉक्स, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, मतलब बेसिक्स, एकदम बेसिक थ्योरी। और एनडीए के रिस्पेक्ट पे ये दो टॉपिक्स मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट देखे हैं, हर साल एनडीए इस पर बेस्ड क्वेश्चन डालता ही डालता है, आना ही आने वाला है, इसलिए इसको अलग कलर पेन से एम्फेसाइज किया है। Non metal and its compound and some important chemical compounds. Non metal in compounds में आप हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, इनकी प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज, कार्बन, इनके एलोट्रोपिक फॉर्म्स, इन सब के बारे में पढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट केमिकल कंपाउंड्स में आप जैसे सीमेंट, सोप्स, गन पाउडर किससे बना है किससे नहीं बना है। अब गन पाउडर पे इतने बार, दो चार बार तो क्वेश्चन आ चुका है एनडीए में आराम से। तो अगर आप ये टॉपिक्स पे एम्फेसाइज करते हैं लास्ट प्रिपरेशन के दौरान, आपको काफी मदद मिलेगी and you will, I hope कि you will score a very good marks in NDA.
तो जय हिंद बच्चों, ऑल द वेरी बेस्ट।
जय हिंद फ्यूचर ऑफिसर्स। तो बेटा अब हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी बायोलॉजी की स्ट्रैटेजीज। जैसे कि आपको पता है कि बायोलॉजी का सिलेबस एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा वास्ट है, तो इसको कैसे कंप्लीट किया जाए, क्या इसमें कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिसको करने से बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा? तो बेटा बिल्कुल है। अगर मैं इसमें बात करूं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की जिन्हें आप बिल्कुल छोड़ ही नहीं सकते, तो फर्स्ट है बेटा आपका चैप्टर सेल, जिसके अंदर से आपको मतलब बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आते हैं, बट ऑफ कोर्स पढ़ना तो पड़ेगा, लाइक कि सेल की डिस्कवरी किसने की थी, ठीक है, लाइव सेल पहले किसने देखा, यूकैरियोट और प्रोकैरियोटिक सेल में डिफरेंस क्या है, एंड उनके अंदर जो हमारी सेल ऑर्गेनलीज हैं, लाइक सिंगल मेम्ब्रेन है, कोई डबल मेम्ब्रेन है, सो वो आपको पता होनी चाहिए बेटा। फिर उसके बाद हमें पता होना चाहिए कि एक एनिमल सेल और एक प्लांट सेल में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा चैप्टर सेल। देन आता है बेटा टिश्यू। टिश्यू के अंदर क्या, plant tissue and animal tissue. अब एनिमल टिश्यू आपको पता है कि चार टाइप के होते हैं, स्केलेटल है, कनेक्टिव है, एपिथेलियल है, मस्क्यूलर है। सो इसके बारे में थोड़े थोड़े पॉइंट्स। सिमिलरली प्लांट टिश्यू की बात करें तो इसमें परमानेंट टिश्यू है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, जाइलम, फ्लोएम, इनके बारे में बेटा हल्का आपको एक ओवरव्यू, एक नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। ये वो चैप्टर्स हैं जहाँ से एनडीए में बार बार क्वेश्चन पुट किए जा रहे हैं। एंड बाद में आती है बेटा ह्यूमन फिजियोलॉजी, और इस ह्यूमन फिजियोलॉजी की इंपॉर्टेंस आई होप जिसने भी आज तक एनडीए के पीवाईक्यूज देखे होंगे तो आपने देख लिया होगा, even in the last NDA यहाँ से भर भर के क्वेश्चन आए थे। तो सबसे पहले इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है that is the digestive system. बहुत अच्छे से करना है बेटा, किस चीज़ की कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट की डाइजेशन कहाँ होती है, कौन से एंजाइम इन्वॉल्व होते हैं। ऐसे ही आपने respiratory system, circulatory system, excretory, nervous and endocrine system, जहाँ हॉर्मोन्स के बारे में आपको एक ओवरव्यू इनका बिल्कुल बेसिक बेसिक सा कुछ पता होना ही चाहिए। मतलब ये यूनिट और सेल वाली यूनिट तो आप सोच भी नहीं सकते छोड़ने की अगर आपको एनडीए में जाना है, ठीक है। फिर आता है बेटा कॉमन डिजीज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आई है आपकी bacterial, viral, fungal and protozoan disease. यहाँ आपको डिजीज के सिम्टम्स में बहुत कम क्वेश्चन मिलेंगे। मेन जो क्वेश्चंस आपको मिलते हैं वो मिलते हैं बेटा कि डिजीज का नेम पता होना चाहिए और उसका पॉजिटिव एजेंट, साथ में कुछ डिजीज वेक्टर से फैलती हैं, जैसे मलेरिया है। मलेरिया हम सब क्या कहते हैं कि भाई मच्छर के काटने से हो गया, ठीक है मच्छर ने काटा, बट मच्छर ने हमें ऐसा क्या ही दे दिया, सो उसने दिया हमें एक protozoa that is plasmodium. So इस तरीके से आपको क्वेश्चंस जो हैं वो प्रिपेयर करने हैं। सो बेटा चार chapter that is cell, tissue, human physiology and common disease, ये वो चैप्टर्स हैं। इसके अलावा भी ऑफ कोर्स काफ़ी कुछ है, बट ये चैप्टर्स जो हैं ये मैक्सिमम जो आपके मार्क्स हैं दे कैरी। सो इन चैप्टर्स को हम नहीं छोड़ेंगे, बहुत अच्छे से करेंगे और इस बार एनडीए के थ्रू ऑफिसर्स बन के ही रहेंगे। Thank you.